हेलो एवरीवन, मैं प्रेम शर्मा एक बार फिर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Easy English with Prince sir में। पिछले कुछ दिनों में हमने 10th क्लास के कुछ चैप्टर्स और 12th क्लास के कुछ चैप्टर, ए फोर से कुछ क्लासेस की हैं, तो जिसकी प्लेलिस्ट हमारे चैनल पर है अवेलेबल, तो आप जाकर वहां से वो देख सकते हैं। और हमने अभी फ़िलहाल में कल जो एग्ज़ाम हुआ था बेटा B.A. English literature English language का, वो बहुत ही सिंपल आया था, जो मैं एनालाइज किया है उसमें ऐसा कोई डिफ़िकल्ट नहीं आया था। अगर आप लोगों को थोड़ा भी बेसिक नॉलेज भी थी तो आप फिफ्टी क्वेश्चन आराम से कर सकते थे, और क्वेश्चन बहुत ज़्यादा थे, मतलब पचास सौ क्वेश्चन में से आपको पचास क्वेश्चन करने थे, तो मेरे हिसाब से वो थोड़े ज़्यादा सिंपल भी क्वेश्चन हो गया था, बहुत ज़्यादा सिंपल हो गया था। आप आराम से सौ क्वेश्चन में से पचास क्वेश्चन कर सकते थे अगर आपने 12th भी ठीक से पढ़ी होती तो। चैप्टर्स के थोड़े से नाम पढ़े होते, क्या आ, क्या क्या चैप्टर हैं, कौन सा राइटर कब, मैंने जैसे बोला था अपने वीडियो में, लास्ट वीडियो में कि इनकी डेट ऑफ बर्थ वगैरह याद कर लेना, तो आप अगर उतना याद कर लेते तो मेरे हिसाब से वो इनफ था। चलिए आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं Poetry, जो B.A. फर्स्ट ईयर में आती है। वैसे B.A. फर्स्ट ईयर का नहीं, आप बोल सकते हो कि ये ग्रेजुएशन के हर एक हर एक ईयर का एक बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट है। अगर आपको बेसिक्स नहीं पता है तो आपके लिए थोड़ा करना मुश्किल हो जाएगा। तो B.A. जो बेटा है वो जो Poetry है ये आपके B.A. फर्स्ट ईयर में भी है, है ना। आप B.A. थर्ड ईयर में भी पढ़ोगे, आप M.a. में पढ़ोगे, हर जगह पढ़ोगे, तो Poetry के जो बेसिक्स हैं वो क्लियर होना ज़रूरी है। तो आज हम पढ़ेंगे कि Poetry क्या होती है। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे जो यूट्यूब चैनल है इस पर गिव अवे चल रहा है, जिसमें आपको कुछ ज़्यादा नहीं करना है, बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, मेरे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करना है और ट्विटर पे ट्विटर पे मेरे पेज को फॉलो करना है और फेसबुक पे मेरे पेज को फॉलो करना है। सिंपल से चार स्टेप हैं, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है और तीनों पेजों को वो फॉलो करना है। ये स्टेप अगर आप फॉलो कर ले, कर लेते हैं तो आप हमारे गिव अवे में पार्टिसिपेट कर लेंगे। और हमारे जो गिव अवे है उसका जो रिज़ल्ट है वो तब आएगा जब हमारे वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो जाएंगे। ये जो गिव अवे है वो एक महीने तक चलेगा, तो कोशिश कीजिए कि एक महीने से पहले ही इसे हम ज्वाइन करें। गिव अवे हो रहा है बुक का, जैसे आप जिस क्लास में हो आपको उस क्लास की एक बुक गिव गिव अवे करी जाएगी। आ, कुछ बुक हमारी खुद की होंगी और कुछ जैसे जो मेरी नहीं लिखी हुई हैं तो वो आपको अपने हिसाब से, मैं अपने हिसाब से अच्छे बुक्स आपको गिव अवे करूँगा, बेस्ट बुक। चलिए तो आज की क्लास शुरू करने से पहले हम शुरू करते हैं एक थॉट से। थॉट ऑफ द डे ये है, don't try to be perfect. Perfect बनने की कोशिश ना करें, just try to be better than you were yesterday. जितने कि आप कल अच्छे थे उससे ज़्यादा अच्छे बेहतर बनने की कोशिश करें। बस कल से थोड़ा बेहतर, जो आप कल थे उससे थोड़ा बेहतर आपको करना है और आप एक दिन बहुत अच्छे बन जाएंगे। हम्म, ज़रूरी नहीं है कि आपको आ, हर चीज़ आ ही पहले दिन ही आ जाए। आप धीरे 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 इम्प्रूवमेंट करते रहिए, अपने आप में अपने आप में इम्प्रूवमेंट करते रहिए और एक दिन आप देखेंगे कि आप परफेक्ट हो चुके हैं। चलिए अब हम शुरू करते हैं poetry. Poetry, what is poetry? Poetry क्या होती है? तो जो स्टार्टिंग की जो ब्लू ब्लू वाली ब्लू ब्लू बेटा डेफिनेशंस हैं, ये दोनों डेफिनेशंस मेरी खुद की हैं। तो शुरू करते हैं बेटा poetry. What is poetry? The group of lines which requires creativity. What is poetry? The group of lines which requires creativity, emotions and artistic qualities with full of logic is called poetry. पंक्तियों का वह समूह जिसे बनाने के लिए हमें क्रिएटिविटी, इमोशंस, आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ चाहिए, साथ ही साथ वो लॉजिक से भरपूर हो, है ना, full of logic is called poetry. उसे क्या बोलते हैं बेटा? पद्य बोलते हैं। दूसरी जो है वो आप बहुत अच्छे से समझ सकते हो क्योंकि आजकल ये मीम ट्रेंड में भी था। Poetry is the art to play with words. Poetry क्या है बेटा? एक कला है आ, शब्दों के साथ खेलने की। And the poet is the artist of this art. और इस कला का जो बेटा आर्टिस्ट है उसे हम क्या बोलते हैं? कवि, पोइट बोलते हैं। ठीक, इतनी बात समझ में आ रही है? चलिए अगली चीज समझिए जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने कही हुई है। Poetry is when an emotion has found its thought and the thought has found its words. समझिए इस चीज़ को। Poetry क्या है? जब बेटा poetry is when an emotion, जब एक इमोशन को हैज फाउंड इट्स थॉट, उसके विचार मिल जाएं और विचारों के उनके शब्द मिल जाएं, तो उसे बेटा क्या बोलते हैं? Poetry. किसने कहा है ऐसा? रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने। किसने कहा है? रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने। आप इसे मेंशन मेंशन कर लीजिए, काफ़ी अच्छी Poetry डेफिनेशन है। चाहे तो आप इसे नोट कर लीजिए अपनी नोटबुक पर, या फिर आप हमारे Telegram channel Easy English with Prince sir को ज्वाइन कर लीजिए, या हमारे WhatsApp group E E with Prince sir को, E E with Prince sir को ज्वाइन कर लीजिए, जिस जिसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स बॉक्स में है, आप वहाँ से जाकर उसे ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए अब हम एग्जाम्पल की बात करते हैं। For example, love alters not with his brief hours and weeks, but wears it out even to the age of two.
जो बेटा प्यार है वो पलों में, घंटों में, सप्तों में नहीं बदलता। What it we what wears it out even to the age of doom. भाई कब तक चलता है? जब तक दुनिया नष्ट ना हो जाए तब तक, मतलब अंत तक चलेगा। जब तक दुनिया नष्ट नहीं होगी, जब तक हम रहेंगे या फिर प्यार करने वाला रहेगा तब तक प्यार चलता रहेगा। और जब प्यार करने वाला चला जाएगा या जब दुनिया नष्ट हो जाएगी तब उसके साथ ही प्यार नष्ट होगा। हम्म, कितनी अच्छी लाइन कही है ये, one of the favourite lines हैं, ट्रू लव से ली गई हैं। जो ट्रू लव है वो विलियम शेक्सपियर का आ, बहुत अच्छा सोनेट है, सोनेट नंबर 116। हम्म, आगे जब हम सोनेट के बारे में पढ़ेंगे तब हम बताएंगे सोनेट कहाँ से आए थे, कैसे आए, आ, कितने प्रकार के होते हैं, इनकी राइमिंग स्कीम क्या क्या होती है, सारी चीज़ें हम इन्हें बताएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। There are two types of poetry. Poetry को दो टाइप्स में डिवाइड किया है, आप बोल सकते हैं क्लासीफाई किया है, subjective poetry and the objective poetry. Subjective poetry क्या होती है? When the poet describe his own reflection upon what he has seen or heard, whatever the subject may be, the poet's mind is centered on his own thoughts and feelings, it is personal poetry. जब बेटा कवि अपने विचारों को अपने विचारों को जो उसने खुद फील किया है, खुद सुना है, उसको अपनी POETRY में लिखता है, तो उसे बोलते हैं बेटा सब्जेक्टिव POETRY. जो ये POETRY होती है ये पर्सनल POETRY होती है, है ना, पर्सनल POETRY होती है। सपोज करो बेटा मैंने कुछ चीज़ फील करी और मैंने POETRY पोइट्रिक फॉर्म में लिख दिया, है ना, पोइट्रिक फॉर्म में लिख दिया, तो मैंने खुद अपने जो फील किया है वो लिखा है ना, तो वो POETRY कौन सी होगी बेटा आपकी होगी पर्सनल POETRY यानी सब्जेक्टिव POETRY. चलिए आगे द लिरिक एग्जाम्पल देखिए बेटा, एग्जाम्पल से बहुत ज़्यादा समझ में आएगा। The lyric, elegy, sonnet and ode. Lyric, elegy, sonnet and ode are poetical form of subjective poetry. जो बेटा सब्जेक्टिव POETRY है वो या तो लिरिक में लिखी जाती है या एलिजी में या सोनेट में या ओड में, ठीक, ये सब चीज़ में लिखी जाती है। विलियम वर्ड्सवर्थ, इनकी एक टिंटन एवे है, टिंटन एवे और पीवी सेलीज की ode to the west wind, ये दोनों are fine example of personal poetry. ये दोनों क्या है बेटा, पर्सनल POETRY के एक अच्छे एग्जाम्पल्स हैं, ठीक, समझ में आया पर्सनल सब्जेक्टिव POETRY क्या होती है बेटा। चलिए अभी हम समझते हैं ऑब्जेक्टिव POETRY क्या होती है।
Objective poetry is something which you write poem concentrating on a prompt. You select something as a key point or key thing based on which you write a poem. The key point or key thing is the objective and work is the objective poetry. It is impersonal poetry. बेटा सपोज करो वहाँ क्या था बेटा, जो मैंने फील किया है वो मैंने आपको लिखा है, लेकिन यहाँ आपने मुझे बताया कि सर ऐसा करने से ऐसा होता है, बताया कि सर आजकल दुनिया में लोग धोखा बहुत देते हैं और उसमें हमने एक Poetry लिखी, तो ये मैंने फील, ये मैंने फील नहीं किया, ये मुझे आपने बताया है। और जब कोई चीज़ मुझे आप बता रहे हैं तो आ, मैंने आपकी चीज़ को लिखा हुआ है, ये मेरी पर्सनल फीलिंग नहीं है, ये मेरे पर्सनल थॉट नहीं है, मैंने जो आपसे सीखा है वो लिख दिया है, आपसे जो सुना है वो लिख दिया है। तो जब मैं किसी अन्य के थॉट्स को, अन्य, किसी अन्य व्यक्ति की फीलिंग्स को लिखूं तो उसे हम क्या बोलते हैं बेटा? Objective poetry, it is impersonal poetry. क्या होती है ये बेटा? इम्पर्सनल Poetry. इतनी बात समझ में आ रही है बेटा? चलिए समझ में आ रहा है। पर्सनल मतलब कुछ अपनी फीलिंग्स से अपने थॉट्स लिखें, अपने विचार लिखें, उसे पर्सनल, और जब किसी और के लिखें तो बेटा ऑब्जेक्टिव Poetry. ठीक, objective poetry is older than subjective. कितने अच्छी ये चीज़ ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। Poet, objective poetry is older than subjective. जो ऑब्जेक्टिव Poetry होती है वो सब्जेक्टिव से पुरानी है। The fine example, fine example समझना कौन कौन से हैं इसके। Objective poetry can be collection of ballad, ballads का समूह हो सकती है, कलेक्शन हो सकती है। फोल्क Poetry, हिस्टोरिकल सॉन्ग्स, कुछ ऐतिहासिक गाने हो सकते हैं। Called reliquies on ancient English poetry, है ना। ये जो एक, ये जो है थॉमस प्रेसी का है, थॉमस प्रेसी का एक ये reliquies of ancient English poetry, ये पब्लिश हुआ था 1765 में, थॉमस प्रेसी ने इसे लिखा हुआ है। The ballad and the epic are forms of objective poetry. जो बैलेड्स हैं, जो एपिक्स हैं, ये सारी क्या है बेटा? ऑब्जेक्टिव Poetry हैं। तो आप इस एग्जाम्पल को याद रखना, reliquies of ancient English poetry कौन सा है बेटा? तो ये ऑब्जेक्टिव Poetry है। क्या है बेटा ये? ऑब्जेक्टिव Poetry है। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। What is the difference between subject, subjective and objective poetry? दोनों में बेटा क्या डिफरेंस है? चलिए अब हम बात करते हैं। तो the major difference between subjective and objective is that subjective information is based on just one person's feeling, assumptions and opinion.
दोनों में बेटा कितना सिंपल अंतर है कि जो सब्जेक्टिव Poetry होती है वो बेस्ड होती है किस पर? On just one person one one person's feeling, एक पर्सन की फीलिंग्स पर, अजम्पशन पर एंड ओपिनियन पर। जो सब्जेक्टिव सब्जेक्टिव Poetry होती है, जो सब्जेक्टिव Poetry होती है वो क्या होती है बेटा? It is based on just one person's feeling and assumption. किसी एक के ओपिनियन पर, अजम्पशन पर जो उसने मान रखा है उस पर या उसकी फीलिंग्स पर आ, लिखी जाती हैं। On the other hand on the other hand objective is the information of a writer or speaker provides outside of his her personal opinion और फीलिंग। और दूसरी तरफ क्या होता है, जो ऑब्जेक्टिव Poetry होती है, जो ऑब्जेक्टिव Poetry होती है inform information of a writer, ये राइटर की इंफॉर्मेशन होती है और स्पीकर प्रोवाइड्स, इसे मिलती है आउटसाइड ऑफ हिज और हर पर्सनल ओपिनियन। कहाँ से प्रोवाइड होती है, कहाँ से लिखते हैं? अपने विचारों और ओपिनियन और फीलिंग्स के अलग से। ये इनके विचार नहीं होते, किसी अन्य व्यक्ति से लिए जाते हैं। इतनी बात समझ में आती है बेटा। अब हम जो हमारी नेक्स्ट क्लास आएगी उसमें हम क्या पढ़ेंगे? Forms of poetry, forms of poetry, forms of poetry या पोएटिकल टाइप्स कितने प्रकार की होती हैं। तो पहले लिरिक्स पढ़ेंगे, फिर ओड, फिर सोनेट। सोनेट बेटा मोस्ट इम्पोर्टेंट है फॉर B.A. फर्स्ट ईयर, और आगे भी बेटा B.A. फर्स्ट ईयर में हम पढ़ेंगे तो मोर सोनेट को बहुत बड़ा रोल होता है, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं सोनेट से, तो सोनेट बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग चाहें तो मार्क कर लीजिए, और हो सकता है कि मैं पहले सोनेट लेके आऊँ, उसके बाद लिरिक और ओड, एलेजी, फिर एपिक, द बैलेड, सटायर या एरियल, ये सारी चीज़ लेके आएँ। मतलब हो सकता है कि सारी चीज़ बाद में आए, तो पहले हो सकता है लिरिक आए, वरना हम सारी चीज़ पढ़ेंगे, लिरिक, ओड, सोनेट, एलेजी और ये सारी चीज़ें, है ना। चलिए, अगर आप लोगों को यहाँ तक वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और तब तक के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहें easy English with Prince sir. Thanks for watching my video. Bye bye.